तो दोस्तों कल आपने पढ़ा यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस के बारे में, हम यहाँ पे आपको डिस्कस किए थे कि 29 जुलाई को है, ठीक है। प्रधानमंत्री द्वारा बाघ दिवस पर देश में बाघों की कुल संख्या दो हज़ार नौ सौ सड़सठ बताई गई है। इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन था, कल हमने इस बारे में डिस्कस कर लिया है। अगर आप नए व्यूअर हैं, ठीक है, तो इसका पिछला वीडियो ज़रूर आप प्लेलिस्ट में जाइए, देख सकते हैं। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। जिस भी जिसके पार्ट आते जाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलता जाएगा, ठीक है। ये हमने डिस्कस कर लिया था कि सर्वाधिक बाघ वाले राज्य हो गए, इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपके ईवीएस में मध्य प्रदेश में 526 बाघ है जो कि प्रथम स्थान रखता है। कर्नाटक दूसरा स्थान है जिसमें 524 बाघ है। उत्तराखंड में 442 बाघ है, तीसरा स्थान है। ग्रीन हाउस का संबोधन आपका संबंध किससे कृषि है, ये हमने बात कर लिया था। शौचालय के अप्रिय दुर्गंध होने के कारण एच टू एस गैस है, ठीक है, और <coughs> मूत्रालय के अप्रिय दुर्गंध का कारण अमोनिया गैस है आपकी, ठीक है। इसके सारे डिस्कस कर लिए थे, ठीक है। आज हम बात करेंगे वीडियो में, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Rockinginformation पर मैं विजय जायसवाल। चलिए स्टार्ट करते हैं। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपके असम में है, ये किस लिए प्रसिद्ध है, यह किस नाम से, किसके लिए नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये एक सींग वाले भारतीय गैंडों का आश्रय स्थल है, यानी एक सींग वाले गैंडे के नाम से प्रसिद्ध है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपके असम में है। ये आश्रय स्थल किसका आश्रय स्थल है आपके एक सींग वाले भारतीय गैंडों का, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे नेक्स्ट में कौन सा अगर अभयारण्य है आपका ध्रग ध्रगंधरा, ठीक है। ध्रगंधरा अभयारण्य जो कि आपके गुजरात में है, धूगंधरा है, ठीक है ना, मिसप्रिंट हो गया यहाँ पे, धूगंधरा है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ध्रगंधरा नहीं धूगंधरा अभयारण्य गुजरात में है। जंगली गधों की क्या है, लुप्त प्राय जाति है, ठीक है। जंगली गधों की जो कि लुप्त होती जा रही है वह एक प्रजाति है, उस अभयारण्य में रखा जाता है। अब बात करेंगे गिर राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपके गुजरात में है। दोस्तों राष्ट्रीय उद्यान से क्वेश्चन जरूर पक्का आना है, ठीक है। तो ये सारे जो भी मैं आपको बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एनसीईआरटी के जो भी बुक्स में रहती हैं तो उनका सबका निचोड़ है यहाँ पर, ठीक है। इसलिए हम कलेक्शन यहाँ पे नोट्स बनाए हैं जो आपको इसका पीडीएफ भी हम उपलब्ध करा देंगे, ठीक है। गिर राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपके गुजरात में है, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे क्या है, एशियाई शेर रखा जाता है। एशिया के जो शेर रहते हैं, एशियाई शेर यहाँ पे आपके गिर राष्ट्रीय उद्यान में रखा जाता है जो कि गुजरात में है। अब बात करेंगे सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ पर है आपका, उड़ीसा में है। बाघ और उड़ने वाले गिलहरी। अब दोस्तों उड़ने वाले गिलहरी कहाँ पर, कौन से आपके राष्ट्रीय उद्यान में रखा जाता है? सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान में। और ये कहाँ पर है? उड़ने वाला गिलहरी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? उड़ीसा राज्य में है। और यहाँ पे बाघ और उड़ने वाली गिलहरी रखा जाता है सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान, जो कि आपके उड़ीसा में है। ठीक है, अब बात करेंगे केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान, ये आपके राजस्थान में है। यहाँ पे आपको क्या रहता जाता है? साइबेरियाई सारस, ठीक है, यहाँ पे रखा जाता है साइबेरियाई सारस। ठीक है, अब बात करेंगे ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है आपका? नीदरलैंड में है। ठीक है, एम्स्टर्डम, ठीक है, एम्स्टर्डम इसका नाम है, जगह का, प्लेस का, और नीदरलैंड आपका नेशनल हो गया, देश हो गया। ठीक है, चलिए अब बात करेंगे गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट जो कि आपका 2006 में हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है कि गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट कब लागू किया गया? 2006 में लागू किया गया। <clears throat> द लास्ट फ्लाइट यानी पर्यावरण मंत्रालय द्वारा निर्मित फिल्म जिसमें गिद्धों के संरक्षण के लिए सावधान किया गया है। द लास्ट फ्लाइट आप जब आप मूवी देखेंगे तो वहाँ पर क्या किया गया है, पर्यावरण मंत्रालय द्वारा ये निर्मित फिल्म की गई है। अब किसके द्वारा, देखो द लास्ट फ्लाइट किसके द्वारा ये मूवी जो है फिल्म है किसके द्वारा निर्मित की गई है, पर्यावरण मंत्रालय द्वारा। एक क्वेश्चन आपका ये बन गया। ठीक है, किसके संरक्षण में, गिद्धों के संरक्षण के लिए बनाया गया था। ठीक है, चलिए 10 डिग्री चैनल यानी कि अंडमान एवं निकोबार के मध्य होता है। ठीक है, कंगारू रेंट, कंगारू रेंट में क्या है, अपने जीवन में कभी ना पानी पीने वाला जीव है ये कंगारू रेंट, कभी पानी नहीं पीता है अपने जीवन में, यानी कि पानी नहीं पीता। अब बताइए जल ही जीवन है जीव के लिए, ये ऐसा आपका कंगारू रेंट है, है जो अपने जीवन में कभी ना पानी पीना पीने वाला जीव है, बताइए। तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। अब बात करेंगे ट्यूना, विश्व की सबसे महंगी मछली कौन सी है? ट्यूना मछली है। ये भी इंपॉर्टेंट है आपके ईवीएस के लिए। विश्व की सबसे महंगी मछली ट्यूना मछली है। सी एच फोर जो कि मीथेन है, धान के खेत में पशुओं के जुगाली करने के लिए उपयोग किया जाता है। ठीक है, धान के खेत में पशुओं को जुगाली करने के लिए उपयोग में किया जाता है मीथेन इसका। <clears throat> अब बात करेंगे भारत के प्रमुख दर्रे की, कौन-कौन से दर्रे हैं? काराकोरम दर्रा, जोजिला दर्रा, पारीपंजाल दर्रा और आपका क्या है, बनिहाल दर्रा। ये आपके जम्मू कश्मीर में चार दर्रे हैं, चार प्रमुख दर्रे हैं जम्मू कश्मीर में हैं। काराकोरम दर्रा, जोजिला दर्रा, परिपंजाल दर्रा और बनिहाल दर्रा। ठीक है, और आपके हिमाचल प्रदेश में तीन दर्रे हैं, शिपकिला दर्रा, रोहतांग दर्रा और बड़ा लाचा दर्रा। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रोहतांग दर्रा किस राज्य में है, जम्मू कश्मीर, हिमाचल में, अरुणाचल में, तो आपका हिमाचल में हो जाएगा, इसलिए हम आपको बताए दे रहे हैं, ठीक है। और आपका <clears throat> दीफू दर्रा और पांगसान दर्रा ये आपके अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। तो इसे आप नोट कर लीजिएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट चैप्टर की। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और लाइक का बटन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी है। अब यहाँ पे लिखा है युगलिना। युगलिना क्या है? इसमें क्या है, जंतुओं और पादपों दोनों का गुण पाया जाता है। युगलिना एक ऐसा है जिसमें जंतुओं और पादपों का दोनों का गुण पाया जाता है। युगलिना एक ऐसा जीव है, ठीक है। और ट्रेटा एथिल लेड यानी पेट्रोल में इसे मिलाकर पेट्रोल को सीसा रहित बनाया जाता है। पेट्रोल में कौन सा आपका ट्रेटा एथिल लेड डाला जाता है, मिलाया जाता है, जिसमें सीसा रहित, उसमें सीसा की मात्रा को ख़त्म कर देता है। मरुस्थल, जिस क्षेत्र में वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती है उस क्षेत्र को मरुस्थल बोलते हैं। क्वेश्चन आ जाएगा कि मरुस्थल बोलते हैं जिस क्षेत्र में वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम हो, ठीक है। साइलेंट वैली केरल में है, ये तो पहले मैं बता चुका हूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साइलेंट वैली आपके केरल में है। फूलों की घाटी उत्तराखंड के चमोली में है, उत्तराखंड के चमोली में फूलों की घाटी है। ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, विश्व में मूंगे की सबसे बड़ी चट्टान है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया कार्बन टैक्स लगाने वाला पहला देश आपका ऑस्ट्रेलिया है। आप पूछ लिया कि कार्बन टैक्स लगाने वाला पहला देश है, अब ऑप्शन दे दिया ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, भारत, बांग्लादेश, तो आपका Australia is the right answer. Silent Spring ये रसेल कॉर्नेस की कॉर्सेन कार्सिन की पुस्तक है। नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए हम कीटभक्षी पौधे का उपयोग करते हैं, ठीक है। प्रो प्रोटोथ्रिया प्रोटोथ्रिया एकमात्र स्तनधारी जो आपका असमतापी होता है, ठीक है। कौन सा? प्रोटोथीरिया, ये आपका असमतापी होता है, एक ऐसा स्तनधारी जीव है। हाइड्रोपोनिक्स ये आपका मृदा विहीन कृषि है, ठीक है, जहाँ पर बिना मिट्टी के कृषि की जाती है, मृदा विहीन, तो आपको हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है। एरोपोनिक्स जल विहीन कृषि, जहाँ बिना जल के कृषि होती है उसे क्या कहते हैं? एरोपोनिक्स। अब यहाँ पे बात के लिए है सागरीय लवणता। सागरीय लवणता महासागरों की औसत लवणता 35 अवलेज 1000 होती है, यानी 1000 में 35, ठीक है। तो इसे भी आप नोट कर सकते हैं।
चलिए अब बात करते हैं एस्टिवेशन, यानी कि असमतापी जीवों की ग्रीष्म निष्क्रियता को एस्टिवेशन बोलते हैं। असमतापी जीवों की भूत निष्क्रिय ग्रीष्म में निष्क्रियता को क्या बोलते हैं, निष्क्रियता को क्या बोलते हैं आपको, हाइवे <clears throat> हाइबरनेशन, ठीक है। तो इसे भी आप नोट कर सकते हैं। एंडोसल्फान कीटनाशक है आपका, खरपतवार नाशी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और लाइक का बटन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी है। अब बात करेंगे धुंध। कोहरे और धुएं का मिश्रण को धुंध बोलते हैं, यानी एक प्रकार का वायु प्रदूषण है आपका। एलपीजी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ठीक है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस। एलपीजी से मुख्यतः प्रोपेन और ब्यूटेन गैस का मिश्रण होता है, ठीक है। और सीएनजी में क्या है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, यहाँ पर मीथेन और एथेन होता है, ठीक है। सीएनजी में आपका मीथेन और एथेन होता है, एलपीजी में आपका प्रोपेन और ब्यूटेन होता है, ये ध्यान दीजिएगा। एच टू एस ओ फोर अम्लों का राजा कहा जाता है, ठीक है। और अम्लराज एच एन ओ थ्री और three H S three H C L को अम्लराज कहते हैं, ठीक है। चलिए water gas C O plus H two को हम क्या कहते हैं, वाटर गैस कहते हैं। और producer gas C O plus N two को प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। गैसोहाल पेट्रोल एवं एल्कोहल का मिश्रण को गैसोहाल कहते हैं। ऑक्टेन संख्या ईंधन का गुणवत्ता मापने का मात्रक है ऑक्टेन संख्या, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं आपके एच फाइव एन वन, ठीक है। ये आपका क्या है, बर्ड फ्लू है, ठीक है। बर्ड फ्लू को क्या है, एच फाइव एन वन बोलते हैं। और एलिसा टेस्ट एड्स में किया जाता है, ठीक है। रक्त को जमाने में सहायता कर उसका बहाव रोकने में विटामिन के, ठीक है। यूक्रेन के चेरनोबिल में परमाणु दुर्घटना कब हुआ था, उन्नीस सौ छियासी में। जापान की फुकुशिमा दुर्घटना 2011 में हुई। भारत में सुनामी 2004 में आई। ही जीरो फाइट यानी मरुद्भिद वर्षा की कमी वाले स्थानों पर उगने वाले वनस्पति को कहते हैं। वायुमंडल को पांच भागों में बांटा गया है, कौन कौन से, इससे एक क्वेश्चन जरूर बनता है वायुमंडल से, ठीक है। क्षोभ मंडल हो गया, भूमंडल से 18 किलोमीटर के ऊपर की दूरी में है आपका। समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल। अब इसमें से क्वेश्चन पूछा सबसे ए, सबसे ठंडा आपका क्या है, कौन सा मंडल होता है, तो मध्य मंडल सबसे ठंडा होता है, सबसे ठंडे वायु में, ठीक है। तो सबसे ठंडी वायु मध्य मंडल में होती है।
मौसम संबंधी घटनाएं, वर्षा, बिजली, ये सब क्षोभ मंडल में होती है। वर्षा जो होती है और जो बिजली चमकती है आपके क्षोभ मंडल में होती है, ठीक है। और ओजोन परत क्या है, समताप मंडल में आपका ओजोन परत होती है। रेडियो तरंगों का उत्सर्जन ये आपके आयन मंडल में होता है, ये क्वेश्चन बन जाएगा। उपग्रहों का प्रक्षेपण आपके बहिर्मंडल में होता है, मंडल के बाहर, ठीक है, सबसे बाहर। वायुयान तथा छोटे विमान का उड़ना समताप मंडल में ये वायुयान उड़ते हैं और ओजोन परत जहाँ आपकी होती है, ठीक है, वहीं पे आपके वायुयान उड़ते हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं ये आपका, ठीक है। तो आज तक का यही वीडियो देखते हैं। अब नेक्स्ट जो आपका आएगा।